हेलो एवरीवन, हिस्टामिनम यानी कि किसी भी प्रकार की एलर्जी में यूज़ होने वाली medicine को हिस्टामिनम के नाम से जानते हैं। हिस्टामिनम एलोपैथिक का सेट्रिजिन से भी कई गुना प्रभावी medicine है और इस medicine से किसी भी प्रकार की एलर्जी को ठीक किया जा सकता है। जैसे कि Allergic Rhinitis हो, एलर्जिक Sinusitis हो, स्किन की एलर्जी हो, नेज़ल कंजेशन हो, नेज़ल एलर्जी हो या फिर अस्थमा हो, Urticarias हो, बहुत ज़्यादा खुजली हो, काफ़ी सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें इस medicine को यूज किया जाता है। हिस्टामिनम medicine को लेने का तरीका बहुत अलग है, इसे कैसे लेना चाहिए तब जाके आपकी बीमारी पूरी तरीके से हमेशा के लिए ठीक हो सकती है, आज के इस वीडियो में समझेंगे। तो सबसे पहले ये समझिएगा कि हिस्टामिनम जो medicine होता है ये कहाँ-कहाँ पर यूज होता है और इसे कैसे यूज करना चाहिए। तो हिस्टामिनम medicine जैसा कि आप जानते हैं हमारे शरीर के अंदर मास्ट सेल्स होती है, बेसोफिल्स होती है, ईसोनोफिल्स होता है। तो मास्ट सेल्स जब भी एक्टिव होती हैं, हाइपर एक्टिव होती हैं, तो हमारे शरीर में हिस्टामिन रिलीज होता है। जब हिस्टामिन रिलीज होता है तो ये हिस्टामिन काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करना स्टार्ट कर देता है, स्पेशली लंग्स से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को स्टार्ट कर देता है। जैसे कि अगर हिस्टामिन रिलीज होगा शरीर के अंदर तो आपको फेफड़ों से संबंधित जैसे सांस लेने में तकलीफ है, जो हमारा एयरवे है यानी कि जो हमारी सांस आ रही है जा रही है उसको कॉन्स्ट्रिक्टेड कर देता है, यानी कि उसे सकरा कर देता है, जिसकी वजह से सांस लेने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम हमें होना स्टार्ट हो जाती है। तो मरीज सांस नहीं ले पाते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जिनको एलर्जी होना स्टार्ट हो जाती है, छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, आंखें लाल हो जाती हैं, उनको नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स उनको स्टार्ट हो जाते हैं हिस्टामिन रिलीज होने की वजह से। तो हिस्टामिन रिलीज होने के कारण जो समस्याएं आपको हो रही हैं, इन सारी समस्याओं को आप इस medicine से, हिस्टामिनम की medicine से ठीक कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की medicine है। हिस्टामिनम एक ऐसी medicine है जिसमें किसी भी प्रकार की एलर्जी को ठीक किया जा सकता है, परमानेंटली क्योर किया जा सकता है। हिस्टामिन जब भी रिलीज होता है तो एलोपैथी में आप एंटी हिस्टामिनिक medicine लेते हैं जो आपको परमानेंट रिलीफ कभी नहीं देती हैं, यानी कि हाल की सिचुएशन में जो प्रॉब्लम आपको हुई और वो प्रॉब्लम उस medicine से दबा दी, उसके बाद पीछे क्या होगा किसी को नहीं पता है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप चाहते हैं कि कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हो और हम अपनी बीमारी को प्रॉपर तरीके से ठीक कर सकें, हमेशा के लिए ठीक कर सकें, तो आप इस वीडियो को अंत तक समझिएगा स्टेप बाय स्टेप, जिससे कि आप अपनी बीमारी को ठीक कर सकें। हिस्टामिनम के लक्षण थोड़ा सा समझिएगा, जैसे कि आपको अस्थमा हो सकता है, अस्थमा में इसका यूज होता है। अगर किसी मरीज को छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, या कई ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको आंखों में खुजली होना स्टार्ट होती है, स्किन पर बहुत ज़्यादा खुजली होती है, खुजलाते खुजलाते लाल पड़ जाता है और इसके साथ में चकत्ते आना स्टार्ट हो जाते हैं, Urticaria की समस्या होने लगती है। आपने बच्चों में देखा होगा Urticaria की बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, बच्चों को बहुत ज़्यादा Urticaria हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में मैं मेरे पास कई सारे ऐसे पेशेंट्स थे जो 10 साल की एज में, 8 से 14-15 साल की उम्र में उनको अर्टिकेरियाज की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी और हिस्टामिनम से उनको इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा दिया है। तो ये सारे सिम्टम्स होते हैं। कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको अस्थमा के दौरा आता है तो उसमें हिस्टामिनम का यूज किया जाता है, बहुत ही ब्रॉड तरीके से उसका उपयोग किया जाता है। अब अगर बात करें कि हिस्टामिनम रिलीज होने से क्या-क्या और दिक्कतें हो सकती हैं, मरीज को Fever आ सकता है, Allergic Rhinitis की जो प्रॉब्लम है उसकी बढ़ोतरी हो सकती है, एलर्जिक Sinusitis की प्रॉब्लम है उसमें बढ़ोतरी हो सकती है, या कई ऐसे पेशेंट होते हैं जो थोड़ा बहुत भी अगर किसी एलर्जन के कांटेक्ट में गए, जैसे धूल मिट्टी कड़ के एलर कड़ के कांटेक्ट में जाते हैं तो उनको हाल ही में तुरंत ही उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, नाक में खुजली होना स्टार्ट हो जाती है, आंखें लाल हो जाती हैं, इस तरह के सिम्टम्स उनको देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कि किस तरह से हम हिस्टामिनम को यूज कर सकते हैं। देखिए, हिस्टामिनम अलग-अलग पोटेंसी में आपको मिल जाता है, जैसे कि 200 पोटेंसी है, 30 पोटेंसी है, इस तरह की पोटेंसी में आपको मिल जाता है, फिर 1 एम पोटेंसी में आपको ये मिल जाता है। तो ये जो medicine है इसको यूज करने का तरीका अगर आपने समझ लिया तो आप समझिए कि अपनी बीमारी ठीक होने वाली है, आपने अपनी बीमारी को ठीक कर लिया। कैसे यूज करें? अगर एक्यूट केस है, जैसे कि एक्यूट केस मतलब कि उस मरीज को हाल ही एक आध घंटे में उसको समस्या बढ़ना स्टार्ट हो गई, समस्या होना चालू हो गई, उसे हम एक्यूट केस कहते हैं। क्रॉनिक केस का मतलब होता है कि किसी मरीज को 20-21 दिन से प्रॉब्लम है, एक आध महीना हो गया तब भी उसकी समस्या ठीक नहीं हो रही है, तो ऐसे पेशेंट को हम, ऐसे मरीज को हम क्रॉनिक कंडीशन में रखते हैं। तो एक्यूट अगर केस है, एक्यूट प्रॉब्लम का मरीज है, तो उस मरीज को आ, कम से कम पोटेंसी यानी लोअर पोटेंसी में हमें ये यूज करना चाहिए। अब लोअर पोटेंसी क्यों यूज करेंगे उसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। कोई भी बीमारी है, एक्यूट प्रॉब्लम में अगर हम हायर पोटेंसी एकदम से दे देंगे तो मरीज की समस्या बढ़ सकती है। तो सबसे पहले सिक्स सी एच पोटेंसी है उसे आप यूज करें। उसे कैसे यूज करना है, सिक्स सी एच पोटेंसी या फिर थर्टी पोटेंसी अगर आपको मिले तो हर दो घंटे में उसे दो दो ड्रॉप्स आप अपनी टंग पर डाल दीजिएगा और डाइल्यूशन में आप यूज कीजिएगा। थर्टी पोटेंसी या फिर सिक्स सी एच पोटेंसी में आप लीजिएगा तो आप दो दो घंटे में इसकी दो दो ड्रॉप्स अपने टंग पर डाल लीजिएगा। दिन केवल एक दिन के लिए आप देखेंगे कि पाँच पाँच छः घंटे में ही आपको तुरंत आराम, बहुत अच्छा रिलीफ, बहुत अच्छा महसूस आप करना स्टार्ट हो जाएगा आपको।
उसके बाद एक दिन के लिए आपको ऐसा करना है, दूसरे दिन आपको 200 पोटेंसी लेनी है और 200 पोटेंसी आपको केवल और केवल दिन में दो बार लेनी है, सुबह एंड शाम को लेनी है, दो दो तीन तीन ड्रॉप्स। और उसके बाद में आपको वन एम पोटेंसी लेनी है वीकली, यानी कि जो 200 पोटेंसी हमने यूज की थी वो कम से कम 10-15 दिन के लिए आप सुबह शाम दो दो ड्रॉप्स डायरेक्ट टाइम पे लीजिएगा। उसके बाद में फिर आपको लेनी है one M potency. One M potency को आप केवल सप्ताह में एक बार लें, यानी वीकली लें, सप्ताह में एक बार आप उसे यूज करें और इसे आप पाँच छः महीने तक कंटिन्यूसली कर सकते हैं, जिससे कि आपकी समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाए। तो इस तरीके से हम हिस्टामिनम को यूज कर सकते हैं। तो आपको याद रखना है, अगर किसी को क्रॉनिक प्रॉब्लम है तो क्रॉनिक प्रॉब्लम में आप अपने डॉक्टर से सलाह लें और उसका एग्जैक्ट कॉज पता करें कि वास्तव में क्या कारण है एलर्जी का या जो आपको प्रॉब्लम हो रही है उसका क्या रीज़न है। उसके बाद ही आपको कोई भी medicine लेनी चाहिए, क्योंकि फिर अलग-अलग मेडिसिन्स डिफ्रेंशिएट होती हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हल्की हल्की खुजली होती है, बहुत तेज़ खुजली बढ़ जाती है ये, और खुजा खुजलाने पर लाल सा पड़ जाता है, इतना खुजा खुजलाना पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में सल्फ़र भी यूज होता है, सल्फ़र medicine होती है, उसका भी बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो ये क्रॉनिक प्रॉब्लम में अगर आपको है तो आपको थोड़ा याद रखना होगा, अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करें, उसके बाद ही किसी भी प्रकार की medicine का सेवन करें। I hope कि वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए, हेल्थ से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए, ट्रीटमेंट्स की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद। अगर आपने हमारा New Channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो dr.lokendra gaud आप सर्च करेंगे, आपको चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां पर भी हमें जाकर के सपोर्ट कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।